नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेगी। दोस्तों, आज हम बात करेंगे ऋषि पंचमी व्रत 2019 में कब मनाया जाएगा, पूजा का शुभ मुहूर्त और व्रत का महत्व क्या है। साथ ही हम बात करेंगे ऋषि पंचमी व्रत की पूजा विधि और व्रत कथा क्या है और इस व्रत का उद्यापन कैसे किया जाता है। पूरी जानकारी के लिए अंत तक इस वीडियो के साथ बने रहें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, हिंदू पंचांग के अनुसार ऋषि पंचमी व्रत भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को मनाया जाता है। ऋषि पंचमी का व्रत सभी के लिए फलदायी होता है। यह व्रत समस्त पापों का नाश करने वाला व श्रेष्ठ फलदायी है। दोषों से मुक्त होने के लिए इस व्रत का पालन किया जाता है, जिसमें सप्त ऋषि की पूजा की जाती है। हिंदू धर्म में माहवारी के समय बहुत से नियम कायदों को माना जाता है। अगर भूलवश इस समय कोई चूक हो जाती है तो महिलाओं को दोष मुक्त करने के लिए इस व्रत का पालन किया जाता है। दोस्तों, साल 2019 में ऋषि पंचमी का व्रत 3 सितंबर 2019 दिन मंगलवार को मनाया जाएगा और पूजा का शुभ मुहूर्त प्रातः ग्यारह बजकर पाँच मिनट से लेकर दोपहर एक बजकर छत्तीस मिनट तक रहेगा। इस शुभ मुहूर्त की कुल अवधि दो घंटा इकतीस मिनट है और पंचमी तिथि का प्रारंभ 3 सितंबर को प्रातःकाल एक बजकर तिरपन मिनट से लेकर पंचमी तिथि का समापन 3 सितंबर को रात ग्यारह बजकर सत्ताईस मिनट पर होगा। दोस्तों, अब हम बात करेंगे ऋषि पंचमी व्रत की पूजा विधि के बारे में। इस दिन प्रातःकाल सूर्योदय से पूर्व उठकर स्नान कर स्वच्छ वस्त्र धारण करें या इस दिन पवित्र नदी में स्नान करने का भी विशेष महत्व है। इसके बाद घर के आंगन या पूजा स्थल को साफ सुथरा करके गोबर से चौक पूरा जाता है। फिर ऐपन से सप्तऋषि बनाकर उनकी पूजा की जाती है। तत्पश्चात कलश की स्थापना करें। फिर चंदन का लेप लगाना चाहिए। इसके बाद फल फूल नैवेद्य श्वेत वस्त्र तथा यज्ञोपवीत अर्पित कर धूप दीप जलाकर विधिवत पूजा अर्चना करें। इसके बाद ऋषि पंचमी व्रत की कथा सुननी व पढ़नी चाहिए। दोस्तों, माहवारी के चले जाने पर इस व्रत का उद्यापन किया जाता है। स्त्रियों में माहवारी का समय समाप्त होने पर अर्थात वृद्धावस्था में व्रत का उद्यापन किया जाता है। उद्यापन के समय भी इसी प्रकार विधिवत पूजा करने के बाद इस दिन ब्राह्मणों को भोजन करवाया जाता है। सात ब्राह्मणों को सप्त ऋषि का रूप मानकर उन्हें दान दक्षिणा दिया जाता है। यह व्रत दोषों की मुक्ति के साथ साथ संतान प्राप्ति एवं सुख सुविधा की प्राप्ति, सौभाग्य के लिए भी इस व्रत का पालन किया जाता है। दोस्तों, ऋषि पंचमी व्रत की कथा इस प्रकार है। एक समय की बात है, विदर्भ देश में उत्तक नाम का ब्राह्मण अपनी पतिव्रता पत्नी के साथ निवास करता था। उसके परिवार में एक पुत्र व एक पुत्री थी। ब्राह्मण ने अपनी पुत्री का विवाह अच्छे ब्राह्मण कुल में कर दिया, परंतु काल के प्रभाव स्वरूप कन्या का पति अकाल मृत्यु को प्राप्त होता है और वह विधवा हो जाती है तथा अपने पिता के घर लौट आती है। एक दिन आधी रात में लड़की के शरीर पे कीड़े उत्पन्न होने लगते हैं। अपनी कन्या के शरीर पर कीड़े देखकर माता दुख से व्यथित हो जाती है और पुत्री को उत्तक ऋषि के पास ले जाती है। अपनी पुत्री की इस हालत के विषय में जानने का प्रयास करते हैं। उत्तक ऋषि अपने ज्ञान से उस कन्या के पूर्व जन्म का पूर्ण विवरण उसकी माता को बताते हैं और कहते हैं, कन्या पूर्व जन्म में ब्राह्मणी थी और इसने एक बार महावारी होने पर रसोई में प्रवेश किया था और काम करने लगी। बस इसी पाप के कारण इसके शरीर पर कीड़े पड़ गए हैं। शास्त्रों के अनुसार रजस्वला स्त्री का कार्य करना निषेध है, परंतु इसने इस बात का ध्यान नहीं दिया और इसे इसका दंड भोगना पड़ रहा है। ऋषि कहते हैं कि यदि यह कन्या ऋषि पंचमी का व्रत करे और श्रद्धा भाव के साथ पूजा तथा क्षमा प्रार्थना करे तो इसे अपने पापों से मुक्ति प्राप्त हो जाएगी। इस प्रकार कन्या द्वारा ऋषि पंचमी का व्रत करने से उसे अपने पाप से मुक्ति प्राप्त हुई। इस व्रत के प्रभाव से उसे अगले जन्म में पूर्ण सौभाग्य की प्राप्ति हुई। दोस्तों, एक अन्य कथा के अनुसार यह कथा श्री कृष्ण ने युधिष्ठिर को सुनाई थी। कथा अनुसार जब वृत्रासुर का वध करने के कारण इंद्र को ब्रह्म हत्या का महान पाप लगा तो उसने इस पाप से मुक्ति पाने के लिए ब्रह्मा जी से प्रार्थना की। ब्रह्मा जी ने उस पर कृपा करके उस पाप को चार भागों में बांट दिया था, जिसमें प्रथम भाग अग्नि की ज्वाला में, दूसरा नदियों के लिए वर्ष के जल में, तीसरे पर्वत में तथा चौथे भाग को स्त्री के रज में विभाजित करके इंद्र को श्राप से मुक्ति प्रदान करवाई थी। इसलिए उस पाप की शुद्धि के लिए ही हर स्त्री को ऋषि पंचमी का व्रत करना चाहिए। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके अवश्य बताएं और इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर दें। साथ ही साथ इस वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पे अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ अवश्य शेयर करें और हमारे YouTube channel world best magic से जुड़ने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को अवश्य क्लिक करें और साथ ही साथ घंटी का बटन दबा दें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फिर मुलाकात होगी किसी नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।